Hello friends, मैं हूँ Rashmi. Rashmi की family kitchen में आपका स्वागत है। तो मैं शेयर करने जा रही हूँ इस वीडियो में कि अपने स्टील के बर्तन हो या बाल्टी को कैसे घर पर चमकाएं एकदम चांदी जैसा। तो ये देखिए मेरी कितनी पुरानी बाल्टी है, तो इसको मैं घर पर ही साफ़ करूँगी। तो वीडियो पूरा यूजफुल होने वाला है। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और देखिए मैंने ये देखिए बाल्टी कितनी गंदी पड़ी है, एकदम खार जमा सफ़ेद पड़ी हुई, अंदर से भी बिल्कुल गंदी है। ये ये बाल्टी पहले मैं पानी के लिए यूज करती थी, तो ये जो गंदी हो गई तो अब मैं यूज नहीं करती हूँ। लेकिन ये इस बाल्टी को आज मैं बिल्कुल चांदी जैसा नया, जैसे आज ही मार्केट से लेके आए हैं वैसा चमकाएंगे। तो इसके लिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मुझे इसके लिए एक घोल बनाना है, तो दो चम्मच ले लिया मैंने डिटर्जेंट पाउडर, कोई भी निरमा ले सकते हैं, और ले लिया एक चम्मच भरकर नमक, और इसी में डालेंगे ये मीठा सोडा। तो मीठा सोडा हर घर में होता है, तो दो चम्मच इसको भर के डाल देंगे। तो इसको थोड़ा मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गर्म पानी, और गर्म पानी ऐड करने के बाद ये लेंगे विनेगर। तो ये आराम से शॉप पर मिल जाता है बीस से पच्चीस रुपए में। तो ये आधा कटोरी भरकर डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। तो देखिए सॉल्यूशन बनकर रेडी है। इस तरीके से मुझे सॉल्यूशन बना लें, सॉल्यूशन ज़्यादा बना लेना क्योंकि मेरी बाल्टी जो है ना बहुत गंदी है। आपकी जिस जैसी बाल्टी गंदी हो उस हिसाब से आप सॉल्यूशन को बना लें ज़्यादा सा। तो अब क्या करना है, तो जितना ये जो घोल है बाल्टी में अप्लाई कर देना है, सब में लगा देना है और अंदर से भी बाल्टी में ये घोल को डाल देना है। तो मैंने अभी ये जो सॉक्स है जो मोजा ख़राब हो जाता है उससे ही रफ कर दिया है, आराम से सारे में घोल को लगा दिया है और अंदर भी डाल दिया है। तो इसी तरीके से रब कर दिया। अब मैंने ले लिया है एक स्टील का जूना, वो हर घर में होता है, तो हम बर्तन साफ करते हैं। तो उसको एक ही जगह पर रफ करना है, दो से तीन मिनट ऐसे रफ करते जाना। और ये देखिए जो घोल है नीचे निरमा होता है ना, तो उसको लेके अच्छे से रफ करते रहना एक ही जगह पर, जब तक वो साफ ना हो वो जगह। तो जैसे ही अब मुझे किनारी जगह होती है तो उसको कैसे साफ करें, तो आप एक चम्मच ले लीजिए, उसका जो पीछे का भाग होता है उससे ऐसे किनारे पे करते हुए उसको साफ कर लेना है। और या फिर आप चाकू भी ले सकते हैं, इसकी किनारी में ऐसे जो मैल जमा हुआ होता है ना, खार जमा हो जाती है, तो उसको ऐसे साफ कर लें। तो इसी तरीके से बाल्टी को ज़रूर साफ करें। तो मैं एक ही जगह से रफ़ करती जा रही हूँ। इसी तरीके से सारे जो घोल मैंने बनाया है उसको अप्लाई करना है और साफ़ करना है जगह जगह, कोने कोने में। देखिए बाल्टी के जो कोने साइड से पूरा होते हैं ना, तो यहाँ पे ज़्यादा गंदगी जमा हो जाती है। तो नॉर्मली हम इतनी जल्दी से साफ़ करते नहीं हैं अगर बाल्टी को यूज नहीं कर रहे हैं। इस बाल्टी को मैं यूज नहीं कर रही थी, लेकिन आज मैंने जब इसको इतना साफ़ कर लिया तो मन कर रहा है इसी में पानी पीने वाला भरकर रखूं, तो मैं इसको पोंछे में यूज करने लगी थी। तो देखिए मैंने इसमें सारा जो घोल है जो बनाया था, नमक, सोडा और जो विनेगर डाला था, निरमा डाला था, उससे मेरा जो एक घोल तैयार हो जाता। मैंने सारे में अप्लाई इसी तरीके से कर दिया, बाद मैंने हाथों से रफ़ कर दिया था। तो अब ये जो रफ़ करने के बाद जो किनारे पे है तो मैंने जूने से इसको तीन से चार बार आराम से मैंने इसको रफ़ किया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदी थी। तो देखिए आप ही देख सकते हैं, देखिए पहले कितनी गंदी थी। तो इसी तरीके से मैंने हर जगह हर कोने पर इसी जूने से घोल से, अब मैंने इसमें देखिए जो अंदर है तो उसमें मैंने डाल दिया विनेगर। तो इसमें जो घोल था तो तुरंत ये काम करता है विनेगर। तो देखिए ये देखिए ऊपर से झाग बन गए हैं। तो इसको मैं रख दूंगी 10 से 15 मिनट के लिए। तो देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। तो थोड़ी अभी जो मेरी अंदर की खार है थोड़ी सी इसमें मतलब ए, हटी है, साफ हुई है। तो अब मैं ले लिए हैं मैंने ये चावल। तो इससे जो रफ़ करेंगे ना तो नीचे की खार है जो मतलब हटती है, तो मेरी बाल्टी सही से साफ़ होती है। तो इसको रफ़ करेंगे तो मैंने साबुन भी ले लिया है, तो आप साबुन भी ले सकते हैं। तो मैंने विम बार साबुन ले लिया है। तो इसको अच्छे से रफ़ करेंगे तीन से चार मिनट तक, एक ही जगह ऐसे ही मतलब घुमाते रहेंगे, एक ही जगह रफ़ करते हुए मैल काटेगा। तब तक मैंने अभी साफ ये कर रही थी तो मैंने दस मिनट के लिए और रख दिया था, तो जिससे कि जितना भी खार है वो मतलब फूल जाए और वो अच्छे से छूट जाए। तो मैंने और घोल भी तैयार कर लिया था, उसको डाल दिया। तब तक मेरे पास ये जग भी मेरा गंदा पड़ा था, तो क्योंकि पानी मैं इसमें भरती हूँ ना पीने के लिए, जो सब्जी वगैरह बनाती हूँ तो सब्जी वगैरह धुलते हैं तो इसमें भर के रख लेते तो ये जो खार जमा हो जाती है, तो इसको भी मैंने कहा चलो साफ़ कर लेती हूँ। तो मैंने इसी घोल से इसको अच्छे से रफ़ करते हुए चारों तरफ जहाँ ये किनारी होती है उसको चम्मच से प्रेस करती हूँ, जो काला काला जमा हो जाती है कैविटी वगैरह खार, तो इसको भी मैंने साफ़ कर लिया। देखिए अंदर से बिल्कुल जो सफ़ेदपन खार जो होती है, चिकनापन जो भी है, तो मैं इसको साफ़ कर लिया है मैंने। तो इसको भी साइड में रख दिया है जब तक मेरी बाल्टी को 10 से 15 मिनट और हो गया। तो देखिए जो अंदर से है, देखिए बिल्कुल जो खार देखिए बिल्कुल से छूट चुकी है। आप क्या करिए, बहुत ज़्यादा अगर बाल्टी आपकी गंदी है तो आप क्या लीजिए, जो हार्पिक है जिसे टॉयलेट लैट्रिन साफ करते हैं ना, तो उसको लेके 10 मिनट के लिए रख दिए तो कितनी भी पुरानी खार जमा हो तुरंत छूट जाती है। तो मैंने देखिए ये घोल और ये सारा करके और भी बना लिया तो उसको रख दिया था। तो अब ये पूरी अंदर से जो खार है बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। तो इस तरीके से मैंने इसको दो से तीन बार बाहर बाल्टी साफ करी, अंदर से करी, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदी थी ना, तो उसको कम से कम मुझे आधा घंटा लग गया था। अगर आपकी कम गंदी है तो दस से पंद्रह मिनट लगेंगे इस बाल्टी को साफ करने के लिए। तो मैंने बाद में चाकू ले लिया है, क्योंकि ये सारा जो मैल मक्कड़ है ये फूल चुका था, जो जो खार वगैरह है। तो देखिए कितना गंदगी निकली है इसमें, देखिए कितना गंदा पड़ा है। तो अब ये सारी बाल्टियाँ साफ़ हो चुकी हैं, मतलब ये जो पानी से मैंने रफ कर लिया तो साफ़ हो चुकी है। अब इसको पानी से साफ़ करना है। तो अच्छे से नॉर्मली जैसे बर्तन साफ़ करते हैं इसको अच्छे से प्रेस करते हुए, अगर जहाँ गंदा दिख रहा है तो वहाँ पे आप स्टील के जूना से फिर से रफ करते हुए उसको क्लीन कर लीजिए। तो इसी तरीके से बाल्टी को, स्टील की जो बाल्टी है कितनी भी पुरानी खार जमा हो, देखिए जग मेरा कितना चमचमा गया जैसे आज ही मार्केट से लेके आए हैं। तो देखिए अंदर से बाल्टी एकदम क्लीन हो चुकी है, बाहर से भी। अगर आपकी एक बार में नहीं हो रही तो आप दूसरे दिन भी ऐसे ही घोल बनाकर एक से दो बार और ऐसे यूज करेंगे तो ये जो बाल्टी, स्टील की बाल्टी, जग, कुछ भी स्टील के बर्तन हो, इसी तरीके से आप साफ करते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर एक लाइक करना, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं ऐसी किसी नए वीडियो के साथ।